Welcome to my channel Shikha's kitchen में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि रात को सोते समय लहसुन यदि आप खाकर सोते हैं तो आप देखेंगे तीन दिन ही आप खाकर देखें इसे, आप बहुत ज़्यादा अपने शरीर में फ़र्क देखेंगे। इस वीडियो में मैं आपको ये भी बताऊँगी दोस्तों कि किन व्यक्तियों को लहसुन खाना चाहिए और किन्हें लहसुन का सेवन ज़्यादा नहीं करना चाहिए। तो सबसे पहले दोस्तों हम लहसुन को साफ़ कर लेते हैं, लहसुन का छिलका उतार लेते हैं। वैसे तो लहसुन बहुत ही फ़ायदेमंद होता है, परंतु जिन लोगों की तासीर बहुत ज़्यादा गर्म होती है उन्हें लहसुन का प्रयोग बहुत ज़्यादा नहीं करना चाहिए। गर्म तासीर वाले लहसुन का प्रयोग ना करें या कम करें। और यदि गर्म तासीर वाले लहसुन का प्रयोग करना ही चाहते हैं दोस्तों, क्योंकि लहसुन बहुत ही फ़ायदेमंद है, हमें कई बीमारियों से लहसुन का सेवन बचाता है। तो इस वीडियो में मैं ये भी बताऊँगी आपको कि जिनकी तासीर गर्म है और उन्हें लहसुन यदि वे सेवन करते हैं तो किस तरह से उसका सेवन करें ताकि उनके शरीर में और ज़्यादा गर्मी बढ़ने ना पाए। और जिनकी तासीर गर्म नहीं है दोस्तों, वे तो लहसुन को बारीक बारीक काट लें और बस बारीक बारीक कटे हुए लहसुन लें। एक कली लहसुन का सेवन प्रतिदिन करना चाहिए और फिर आप गर्म पानी पी लें। तो कुछ लहसुन की कलियों को मैंने छील कर तैयार कर लिया है। आपको इतनी सारी नहीं खाना है दोस्तों। बड़े साइज़ की कली है तो केवल एक कली खाना है, छोटे साइज़ की कली है तो आप दो छोटी-छोटी कली भी ले सकते हैं। जो हार्ट पेशेंट है दोस्तों, उन्हें तो लहसुन का सेवन जरूर करना चाहिए, क्योंकि <clears throat> ये हार्ट ब्लॉकेज को, नर्व्स के ब्लॉकेज को रोकता है लहसुन का सेवन। साथ ही साथ दोस्तों जिनको बीपी की परेशानी है उन्हें भी लहसुन का सेवन जरूर करना चाहिए, क्योंकि इसमें पोटेशियम होता है, बीपी को कंट्रोल करता है। और साथ ही जिन्हें कैंसर जैसी कोई बीमारी है दोस्तों, उन्हें भी लहसुन का सेवन करना चाहिए। कैंसर के होने को रोकता है लहसुन का सेवन। तो यहाँ पर मैंने लहसुन के थोड़े बारीक बारीक टुकड़े कर लिए हैं, क्योंकि बहुत से लोग ऐसे होते हैं जिसे लहसुन को चबाना अच्छा नहीं लगता है, थोड़ी सी बैड स्मेल भी आती है, तो वे चाहें तो बारीक बारीक उसे काट लें ताकि इसे हम पानी के साथ निगल लें। तो बारीक काटें, ऐसा नहीं कि मोटे-मोटे टुकड़े काट रहे हैं तो डाइजेशन में परेशानी होगी, इसलिए बिल्कुल बारीक। आप देख सकते हैं मैंने एक कली के कम से कम 10 से 15 छोटे-छोटे से टुकड़े करे हैं। और इन टुकड़ों को आप एक चम्मच में ले लें, मुंह में रखें और एक गिलास गर्म पानी के साथ आप इसे निगल सकते हैं। आप चाहे तो इसे चबा चबा कर भी खा सकते हैं ताकि और भी ज़्यादा आपके शरीर में इसका असर होने पाए।
जो डायबिटिक पेशेंट है, उन्हें भी लहसुन का सेवन ज़रूर करना चाहिए दोस्तों। सर्दी, खांसी से हमें बचाता है लहसुन का सेवन, हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है, हमारी इम्यूनिटी को स्ट्रांग करता है, बीमारियों से लड़ने की ताकत आती है लहसुन का सेवन करने से। इसलिए लहसुन को अपने खाने में ज़रूर शामिल करें दोस्तों। दिन में एक बार आप लहसुन का सेवन ज़रूर करें। दांत दर्द में भी फ़ायदेमंद है दोस्तों। यदि बहुत ज़्यादा दांत में दर्द होता ना, एक कली लहसुन को दोनों दांतों के बीच में आप दबा लें जहाँ पर आपको दर्द हो रहा है, तुरंत ही दांत के दर्द को खींच लेता है। परंतु दोस्तों ये तो हो गई कि किन लोगों को खाना चाहिए, मैंने आप लोगों को ये बता दिया। सर्दी जुकाम में फ़ायदेमंद है, एंटीवायरल एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टी होती है। हमारे पेट की कई समस्याओं को, पेट की कई बीमारियों को, पेट के कीटाणुओं को भी खत्म करता है लहसुन का सेवन। तो बीपी के पेशेंट, हार्ट पेशेंट जरूर लें, कोलेस्ट्रॉल को कम करता है, हमारी इम्यूनिटी को बढ़ाता है, परंतु गर्म पानी के साथ ही आप लेंगे। अब लहसुन का एक और भी फायदा बता देती हूँ दोस्तों। जो लोग वजन को कम करना चाहते हैं उनके लिए लहसुन का सेवन बहुत ही फायदेमंद है। गर्म पानी लें और एक कली लहसुन की यदि वे लोग खाते हैं तो तेजी से वजन कम होता है। हमारे शरीर में जमी हुई चर्बी, हमारे शरीर में जमे हुए फैट को तेजी से बर्न करने का काम करता है लहसुन का सेवन। खून को पतला करता है दोस्तों। लहसुन में कुछ ऐसे औषधि गुण होते हैं जो हमारे खून को पतला कर खून को पतला करता है, इसीलिए तो हार्ट ब्लॉकेज की जो परेशानी है वह नहीं होने पाती है। तो इस तरह से मैंने लहसुन को काट लिया है दोस्तों, आपको बताने के लिए कि आप इतना बारीक काटें और फिर खाएं। डायबिटीज़ में फ़ायदेमंद है, परंतु हमेशा अगर वजन को कम करना चाहते हैं तो गर्म पानी के साथ लें। लहसुन के सेवन से हमारा मेटाबॉलिज्म अच्छा होता है, मेटाबॉलिज्म स्ट्रांग होता है और जो भी चीज़ हम खाते हैं वह चीज़ हजम हो जाती है। और जब वह, वह खाया हुआ हमें हजम हो जाता है दोस्तों, तो वह शर, हमारे शरीर में फैट के रूप में जमने नहीं पाता है। इसलिए वेट लॉस में लहसुन बहुत ही मददगार है। वजन को तेज़ी से कम करता है, कोलेस्ट्रॉल लेवल को कम करता है लहसुन का सेवन। तो ये तो इतने सारे मैंने आपको इसके फ़ायदे बताए हैं दोस्तों और वजन को कम करने के लिए, परंतु बहुत से लोग हैं उन्हें नहीं खाना चाहिए। अब आप बोलेंगे मैंने स्टार्टिंग में वीडियो में आपको बताया कि जिनकी तासीर गर्म है उन्हें लहसुन का सेवन कैसे करें। तासीर गर्म है परंतु वे हार्ट पेशेंट है, उन्हें बीपी है, उन्हें शुगर है मान लीजिए, तो वे लोग लहसुन का सेवन कैसे करें। तो जिनकी तासीर गर्म है दोस्तों उन्हें शहद के साथ लहसुन का सेवन करना चाहिए। एक छोटा चम्मच शहद ले लें और उसमें एक बार कली जो लहसुन की होती है उसे बारीक काट कर आप शहद में मिक्स कर दें और बस शहद के साथ यदि लहसुन का सेवन करेंगे दोस्तों तो उसकी तासीर की जो गर्माहट है वह भी कम होगी। साथ ही साथ वजन कम करने में लहसुन और शहद का सेवन बहुत ही फायदेमंद है। एक चम्मच शहद में एक कली लहसुन बारीक काट कर मिक्स करें, खाएं।
ऊपर से आप गर्म पानी पी लें, बहुत तेज़ी से वज़न कम होता है। तो वज़न कम करने में सहायक है लहसुन और शहद का सेवन। इसके अलावा दोस्तों जो प्रेग्नेंट लेडी है उन्हें तो लहसुन का सेवन बिल्कुल नहीं करना चाहिए कि जैसा मैंने बताया थोड़ा गर्म होता है और अभी तो ठंड का मौसम है, इसलिए आप लोग लहसुन का सेवन कर सकते हैं। बहुत सी बीमारियों से हम बच सकते हैं केवल एक कली लहसुन का प्रतिदिन सेवन करके। और शहद और लहसुन को जब मिलाकर आप खाते हैं दोस्तों तो आप देखेंगे आपका जो वजन है बहुत तेज़ी से कम होगा, आपके शरीर में जमी हुई चर्बी बहुत तेज़ी से कम होगी। तो वजन को कम करने के लिए बहुत ही फायदेमंद है और शहद के साथ खाने से इसकी गर्म तासीर भी ठीक होती है। तो लहसुन जो कि बहुत सस्ता आता है और हम सबके किचन में पूरे समय रहता है, शायद सभी के घरों में पूरे समय रहता है। हम खाने में तो इसका भरपूर इस्तेमाल करते हैं, खूब सारी ग्रेवी में डालते हैं भून भून कर मसाला, परंतु जब हम इसे इस तरह से खाते हैं तब हमारे शरीर को इसका भरपूर फ़ायदा मिलता है। इसके अलावा आप चाहें दोस्तों तो कई लोग जो रहते हैं उन्हें कच्चा लहसुन नहीं हजम होता है, उन्हें कच्चा लहसुन से थोड़ी स्मेल भी आती है। तो कई लोग जिन्हें कच्चा लहसुन की स्मेल पसंद नहीं होती है, डाइजेस्ट नहीं होता है, वे लहसुन को थोड़ा सा आग में भून लें और भुना हुआ कच्चा लहसुन खाएंगे ना दोस्तों तो एक तो बैड स्मेल भी नहीं आएगी, उनसे खाते भी बन जाएगा और भुने लहसुन का भी अपना बहुत ज़्यादा फ़ायदा है। तो यहाँ पर मैंने गैस के ऊपर एक तवा रख दिया है गर्म होने, कुछ लहसुन की कलियाँ डाल दी है और गैस की फ्लेम को बिल्कुल स्लो कर दिया है। बीच बीच में इसे चलाती जा रही हूँ, ये देखिए इस तरह से, ताकि चारों तरफ से लहसुन थोड़ा सा भुन जाए तो इसकी जो कच्चापन है वह भी निकल जाएगा और इसे खाने से स्मेल भी इतनी नहीं आएगी और भुने हुए लहसुन का और भी ज़्यादा हमें फ़ायदा मिलेगा। तो बस इस तरह से आपको सेकना है। आप देख सकते हैं अब लहसुन की रंगत बदलने लगी, थोड़े-थोड़े से ब्राउन चित्ते से होते हैं वह इसमें पड़ जाना चाहिए। इसमें भी आपको इतनी कलियां नहीं खाना है दोस्तों, केवल एक कली लहसुन की खाना है। ये ना सोचे मैंने आपको दो तीन कलियां बोली हैं खाने, एक कली लहसुन हमें सौ बीमारियों से बचा सकता है यदि आप इसका सेवन प्रतिदिन करते हैं। बस अब गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इस गरम तवे पर से हम लहसुन को हटा लेंगे। आप चाहें तो एक साथ साथ भून कर रख दें और रोज़ आप इसे लें। आप चाहें तो सुबह खाली पेट लहसुन का सेवन करें। यदि कई लोगों को सुबह टाइम नहीं मिलता है या सुबह के समय नहीं खाना चाहते हैं तो वे रात को सोते समय भी एक कली लहसुन का सेवन कर सकते हैं। आप इसे बढ़िया अच्छा चबा चबा कर खाएं, ऊपर से आप गर्म पानी पी लें। आप देखेंगे कई बीमारियों से आपका बचाव होगा।
तो ये देखिए लहसुन हो चुके हैं और बस अब मैं इसे एक कटोरी में खाली कर लूँगी। गर्म पानी के साथ लेना है दोस्तों। वैसे भी आप यदि वज़न कर, कम करने के लिए कोई भी रेमेडी का इस्तेमाल कर रहे हैं दोस्तों तो उसे आप हमेशा गर्म पानी के साथ लें। गर्म पानी लेने से हमारे शरीर में जमी हुई चर्बी तेज़ी से पिघलने लगती है, तेज़ी से हमारा वज़न कम होने लगता है। तो ये थे दोस्तों लहसुन के अद्भुत फ़ायदे। और यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, लहसुन से संबंधित ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को एक छोटा सा लाइक ज़रूर दें। साथ ही साथ मेरे चैनल Shikha's Kitchen को यदि अभी तक के सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। साथ ही दोस्तों कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि लहसुन की ये इन्फॉर्मेशन कैसी लगी, ये वीडियो कैसा लगा। और इस तरह से अलग अलग रूप में मैंने आपको लहसुन लेना बताया है दोस्तों। कच्चा ले सकते हैं, बारीक कटा ले सकते हैं, शहद के साथ ले सकते हैं, लहसुन को भुना हुआ ले सकते हैं, परंतु हर बार आपको गर्म पानी के साथ लेना है। Thank you for watching my video.